Hello friends, welcome to our channel. Friends, आज हम गुजरात का बहुत ही फेमस urdiya बनाने जा रहे हैं। यदि आप लड्डुओं से हो गए हो बोर तो फ्रेंड्स चलिए बनाते हैं नया कुछ और। एकदम परफेक्ट कलर का, परफेक्ट कंसिस्टेंसी का और परफेक्ट टेक्सचर का देखकर ही जितना रिच लुक लग रहा है ना, उतना ही खाने में सॉफ्ट और टेस्टी है और स्वाद तो क्या कहना। इसे बनाकर आप आसानी से स्टोर भी कर सकते हो। यदि यह recipe पसंद आए तो आप इसे ज़रूर से लाइक और शेयर कीजिएगा और नए फ्रेंड्स हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल kitchenmark को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स देख लेते हैं ये आसान सी recipe. तो यहाँ पर urdiya बनाने के लिए हम इसके सबसे पहले इंग्रेडिएंट्स को देख लेते हैं। तो यहाँ पर हम दो कप उड़द का दरदरा आटा ले रहे हैं। यदि इसका वेट करेंगे तो यहाँ पर हम ढाई सौ ग्राम उड़द का दरदरा आटा ले रहे हैं। फ्रेंड्स, यह आटा आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगा, लेकिन यह आटा आप घर पर बनाना चाहते हो तो आप छिलके उतरी हुई उड़द की दाल लीजिएगा, उसे पहले कपड़े से अच्छे से ड्राई कर लीजिएगा, कढ़ाई में डालकर ड्राई रोस्ट कर लीजिएगा। याद रखिएगा फ्रेंड्स, हमें ड्राई रोस्ट करते समय बिल्कुल भी उसका कलर चेंज नहीं होने देना है। और ठंडा होने के बाद में उसे ग्राइंड कर कर छन्नी से छान लीजिएगा। यहाँ पर हमारा दरदरा उड़द का आटा बनकर तैयार हो जाएगा। इस तरह से फ्रेंड्स आप घर पर भी उड़द का आटा बनाकर तैयार कर सकते हो। तो यह आटा हमने घर पर ही बनाया हुआ लिया है। फ्रेंड्स, आप इस recipe को बनाने के लिए कोई सा भी कप कटोरी मेजरमेंट के लिए कर लीजिएगा तो आपको यह recipe बनाना आसान हो जाएगी। और साथ में इसे बनाने के लिए हम एक कप थिजा हुआ घी ले रहे हैं। यदि आप इसका वेट करेंगे तो ढाई सौ ग्राम हम घर का शुद्ध घी ले रहे हैं। और साथ में इसमें डालने के लिए हाफ कप जितना हम ड्राई फ्रूट को क्रश कर कर ले रहे हैं। इसके अंदर डालने के लिए हम वन फोर्थ कप गोंद ले रहे हैं। यह इटेबल गोंद है, आपको हर किराने की दुकान पर यह आसानी से मिल जाएगा। हाफ कप जितना सूखा खोपरे का गोले को ग्रेटर से ग्रेट कर कर ले लेंगे। और इसे मीठा करने के लिए डेढ़ कप क्रश किया हुआ गुड़ ले रहे हैं। और यदि आप इसका मेजरमेंट करेंगे तो यहाँ पर हम ढाई सौ ग्राम क्रश किया हुआ गुड़ लेंगे। तो urdiya बनाने के लिए हमने इंग्रेडिएंट्स को मेजरमेंट कर कर रख लिया है। तो चलिए फ्रेंड्स बना लेते हैं फटाफट से यह recipe. और इसे बनाने के लिए हम हैवी बॉटम का बर्तन ले रहे हैं। हम यहाँ पर सबसे पहले गोंद को फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने जो कप में मेजरमेंट कर कर घी लिया था ना, उसका ही हम वन फोर्थ भाग इसमें डालेंगे। गोंद को फ्राई करने के लिए घी को गर्म कर लेंगे। गोंद को दो बैचेस में फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर हम एक बैच का गोंद डालेंगे और इसे हम ऐसे चलाते हुए गोंद को फ्राई कर लेंगे। यहाँ पर हमें गोंद को लो टू मीडियम फ्लेम पर फ्राई करना है।
ताकि हमारे गोंद अंदर से कच्चे ना रहें। तो इस तरह से हमने गोंद को फ्राई कर लिया है और इसे अब हम बाहर निकाल लेंगे और जो बचा हुआ बैच है उसे भी हम इसके अंदर डाल देंगे और उसे भी हम ऐसे चलाते हुए फ्राई कर लेंगे। इसे भी हम निकाल लेंगे और इसे अब हम साइड से रख देंगे। अब यहाँ पर हमारा बचा हुआ घी जो हमने मेजरमेंट से लिया था उसको हम सारा का सारा इसके अंदर डाल देंगे और इसके अंदर हम उड़द का आटा डाल देंगे। और यहाँ पर हम इसे लो फ्लेम पर इसे एक चीज़ से चलाते हुए इस आटे को हमें अच्छे से भूनना होगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स इसे भूनते समय एक ही बात का ध्यान रखिएगा, गैस की फ्लेम को लो रखिएगा, तो आपका एकदम परफेक्ट कलर का urdiya बनकर तैयार होगा। तो मेरी ये टिप जरूर से याद रखिएगा, आपको urdiya बनाने में हेल्प मिलेगी। यहाँ पर हमने गैस की फ्लेम को लो करते हुए इसे हमने एक चीज़ से चलाते हुए अच्छे से भूनना है। यहाँ पर मुझे पाँच मिनट हो चुके हैं इसे चलाते हुए। आप देख सकते हो थोड़ा सा अभी आपको ये इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी सी गाढ़ी लगेगी, लेकिन जैसे जैसे हम इसे भूनेंगे ना वैसे वैसे इसका घी रिलीज़ होता जाएगा, इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी सी पतली होती जाएगी। तो यहाँ पर इसे हमें एक जैसे इसे चलाते हुए भुनना है और इसे जब हम अच्छे से भून लेंगे ना तो इसके अंदर का सारा घी छूट जाएगा। तो यहाँ पर ये देखिए फ्रेंड्स, मुझे सात से आठ मिनट हो चुके हैं इसे एक जैसे चलाते हुए और आप यहाँ पर फ्रेंड्स वॉच कर सकते हो एकदम हल्का गोल्डन कलर आ चुका है, इसका बहुत ही शानदार कलर आया है। एकदम इस तरह का जब कलर हो ना उस स्टेज पर फ्रेंड्स आप एक टेबल स्पून जितनी इसके अंदर आप घर की फ्रेश मलाई डाल दीजिएगा। घर की फ्रेश मलाई डालने से फ्रेंड्स इसका टेक्सचर बहुत ही बढ़िया आएगा। यदि फ्रेंड्स आपके पास में घर की फ्रेश मलाई ना हो तो आप यहाँ पर वन फोर्थ कप जितना दूध भी डाल सकते हो, या फिर आप इसकी जगह पर टू टेबल स्पून जितना मिल्क पाउडर और साथ में टू टेबल स्पून जितना पानी डाल दीजिएगा, तो इस मिश्रण का टेक्सचर बहुत ही बढ़िया आएगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स हमने घर की फ्रेश मलाई डाली है ना, इससे हमारे urdiya का टेक्सचर बहुत ही बढ़िया आएगा। एक बार यदि आपने इस तरह से ट्राई नहीं किया है ना तो इस तरह से एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, फिर जानिएगा आपको फ़र्क पता चल जाएगा। तो यहाँ पर मलाई डालने से इसका टेक्सचर तो शानदार आएगा ही, साथ में इसका टेस्ट भी बहुत ही बढ़िया आएगा। यहाँ पर हमने मलाई डालने के बाद में इसे दो मिनट और अच्छे से भून लेना है। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मुझे इसे चलाते हुए दो मिनट हो चुके हैं। यहाँ पर इस मिश्रण का कलर एकदम हल्का गोल्डन कलर आ चुका है और इस मिठाई का लुक एकदम बढ़िया आए। तो यहाँ पर आप वॉच कर सकते हो, यहाँ पर हमारा मिश्रण पतला हो चुका है, जो इसके अंदर हमने जो घी डाला था वो रिलीज़ हो गया है। इस मिश्रण ने अच्छे से घी छोड़ दिया है और ये मिश्रण अच्छे से फूल चुका है और आप यहाँ पर ये वॉच कर सकते हो, इसका परफेक्ट गोल्डन कलर आ चुका है। बस यहाँ पर यदि फ्रेंड्स आपको परफेक्ट कलर चाहिए ना तो आप ये स्टेज को यहाँ पर आप अच्छे से वॉच कर लीजिए। मिश्रण का हल्का बादामी कलर आ जाए ना, उस स्टेज पर फ्रेंड्स आप गैस की फ्लेम को बंद कर दीजिएगा।
यहाँ पर हमारा परफेक्ट गोल्डन कलर आ चुका है। इस स्टेज पर यदि फ्रेंड्स आप गैस की फ्लेम बंद कर देंगे ना, आपका एकदम परफेक्ट शानदार लुक का urdiya बनकर तैयार होगा। तो यहाँ पर हमने गैस की फ्लेम को बंद कर दी है, क्योंकि हमारी अभी कढ़ाई गर्म है, इसलिए हमें इसे एक जैसे चलाना होगा। तो इसके अंदर अब हम दो हरी छोटी इलायची को फ्रेश दरदरा कुटकर डाल देंगे और गरम-गरम मिश्रण में क्रश किए हुए ड्राई फ्रूट भी डाल देंगे। और इसका टेस्ट शानदार लाने के लिए हाफ टी स्पून सोट पाउडर डाल देंगे और साथ में इसके वन फोर टी स्पून जितना काली मिर्च का पाउडर डाल रहे हैं। फ्रेंड्स, ट्रेडिशनल रूप से यदि बनाया जाए तो इसके अंदर वन टीस्पून जितना गंठोला पाउडर डलता है, जिसे पिपरी पाउडर भी कहते हैं। वह आपको हर औषधि भंडार में आसानी से मिल जाता है। लेकिन हमारे यहाँ पर हमेशा मैं सोट पाउडर के साथ में काली मिर्च का पाउडर का कॉम्बिनेशन करके डालती हूँ। इसका टेस्ट हमारे यहाँ सभी को बेहद पसंद आता है। यदि आपने अब तक सोट पाउडर और काली मिर्च पाउडर डालकर इस तरह से नहीं बनाया ना, तो एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, आपको इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया लगेगा। फ्रेंड्स, आप यहाँ पर ट्रेडिशनल रूप से बनाना चाहते हो तो आप यहाँ पर गंठोला पाउडर डाल सकते हो। मैं हमेशा इसी तरह से यह recipe बनाती हूँ, तो मैं वही recipe आपके साथ में शेयर कर रही हूँ जो मैं बनाती हूँ। इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। यहाँ पर फ्रेंड्स आप वॉश कर सकते हो, हमने गैस की फ्लेम बंद कर दी है। आपको कंफ्यूजन ना हो इसलिए मैं इसे काउंटर टॉप पर रख देती हूँ। हमारा ये मिश्रण थोड़ा सा ठंडा होने लगा है, तो इसके अंदर अब हम जो हमने गोंद को फ्राई करके रखा था ना, वह डाल देंगे। थोड़े से गोंद के फूले को मैं थोड़ा सा बचा लूँगी गार्निशिंग के लिए। आप यदि गार्निशिंग इससे नहीं करना चाहते हो तो आप सारा का सारा इसके अंदर डाल दीजिएगा। सूखे खोपरे को ग्रेटर से ग्रेट करके रखा था ना, वह भी डाल देंगे। और यहाँ पर हमारा मिश्रण अभी हल्का गर्म है। इस स्टेज पर फ्रेंड्स हम इसे मीठा करने के लिए जो हमने मेजरमेंट किया हुआ गुड़ भी इसके अंदर हम डाल देंगे और इसे अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारा मिश्रण अभी हल्का गर्म है। इस स्टेज पर हम जब गुड़ डालेंगे ना तो ये अच्छे से मेल्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर हमने ये मिश्रण को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब यहाँ पर हम पहले से घी से ग्रीस की हुई ट्रे या थाली ले लीजिए, उसमें हम ये सारे मिश्रण को डाल देंगे और अपनी पसंद के अनुसार मोटा या पतला इसके अंदर सेट कर देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने ये ट्रे में इसे सेट कर दिया है और जितनी मुझे इसको मोटी रखना है उस तरह से मैंने इसे अटैचमेंट लगा दिया है और इसे अच्छे से ऐसे प्रेस करते हुए हमें सेट कर लेना है। और इसे हम अच्छे से एक जैसा कर लेंगे। इसकी गार्निशिंग के लिए थोड़े से कटे हुए ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे। साथ में इसके ऊपर जो हमने गोंद के फूले को रखे थे ना गार्निशिंग के लिए, वह भी इसके ऊपर डाल देंगे। यहाँ पर फ्रेंड्स आप अपनी पसंद के अनुसार गार्निशिंग कर सकते हो या फिर आप इसे बिना गार्निशिंग से भी ऐसे ही सर्व कर सकते हो। और इसे मैं अब कटोरी से अच्छे से प्रेस कर दूंगी। स्पैचुला वगैरह से भी अच्छे से प्रेस कर दीजिएगा तो थोड़े से ये ड्राई फ्रूट अच्छे से अंदर सेट हो जाए। और यहाँ पर फ्रेंड्स आप देख सकते हो मैंने इस तरह से ये सारे मिश्रण को अच्छे से दबाकर सेट कर दिया है। यहाँ पर फ्रेंड्स अभी हमारा ये मिश्रण गर्म है गर्म गर्म में ही अब हम इसके कट के निशान लगा देंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पर आप हमेशा एक बात ध्यान रखिएगा, गर्म गर्म में ही इसके कट के निशान लगा दीजिएगा ताकि हमारी ये मिठाई जब सेट हो जाएगी ना तो इसके पीसेस निकालना आपको आसान रहे। तो यहाँ पर ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने इसके कट के निशान भी लगा दिए हैं। अब हमें इसे सेट करने के लिए ऐसे ही मैं इसे काउंटर टॉप पर छोड़ दूंगी। यहाँ पर फ्रेंड्स एक घंटा हो चुका है और यहाँ पर ये मिश्रण भी ठंडा हो चुका है और अच्छे से सेट भी हो चुका है। तो इसे अब हम ट्रे से बाहर निकाल लेते हैं। यहाँ पर हमने जो पहले से गर्म गर्म में कट के निशान लगाए थे ना, तो इस समय स्पैचुला से इसे बाहर निकालना आसान हो जाएगा। तो यहाँ पर इस तरह से हम इसे स्पैचुला से बाहर निकाल लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको इसे पास से दिखा रही हूँ। एकदम परफेक्ट कलर का, परफेक्ट कंसिस्टेंसी का और परफेक्ट टेक्सचर का हमारा यहाँ पर ये urdiya बनकर तैयार हुआ है। और दिखने में जितना रिच लुक लग रहा है ना, खाने में उतना ही सॉफ्ट है और स्वाद तो क्या कहना। इस तरह से बहुत ही सॉफ्ट urdiya बनकर तैयार हुआ है। फ्रेंड्स, मैं आपको इसे तोड़कर इसके अंदर का टेक्सचर भी दिखा देती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मुंह में घुल जाने वाला बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट urdiya यहाँ पर बनकर तैयार हो चुका है। फ्रेंड्स, आप भी इस तरह से ये recipe ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। यहाँ पर हमने परफेक्ट मेजरमेंट के साथ में ये recipe बनाई है ना, तो इसे बनाना आपको आसान हो जाएगा। और इसे बनाकर आप 15 से 30 दिनों तक आसानी से स्टोर भी कर सकते हो, ये बाहर ख़राब नहीं होगा। फ्रेंड्स, आज की recipe आपको कैसी लगी मुझे कमेंट्स करके ज़रूर से बताइएगा। तो फिर मिलेंगे ऐसी ही नई सी recipe लेकर, तब तक के लिए गुड बाय।